दोस्तों, हम आपको हमारे वीडियो से लगातार बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देते रहते हैं, पर दोस्तों प्रॉब्लम ये है कि बहुत सारे लोग ये वीडियो को देखते ही नहीं या फिर स्किप करके देखते हैं, यानी कि फॉरवर्ड करके वो वीडियो को देखते हैं। उस वजह से दोस्तों आपको अगर कोई महत्वपूर्ण जानकारी हमने किसी पॉइंट पे बताई है वो समझ में नहीं आती है, क्योंकि वो आपसे फॉरवर्ड करते समय स्किप हो जाती है। और उसी वजह से बहुत सारे लोग क्वेश्चन लिखकर हमें वही सवाल बार-बार पूछते हैं जिसका आंसर हम एक्चुअल में वीडियो के अंदर दे चुके होते हैं। तो चलो अब ये वीडियो के अंदर वो कुछ क्वेश्चन के आंसर हम फिर से एक बार देना चाहेंगे 26 जुलाई 2023 से पहले। 26 जुलाई 2023 को अमेरिका के अंदर बहुत ही महत्वपूर्ण इंटरेस्ट रेट के ऊपर डिसीजन आने वाला है, जो गोल्ड, सिल्वर और डॉलर इंडेक्स का अगला ट्रेंड डिसाइड कर सकता है। पहला सवाल जो हमसे लगातार पूछा जाता है वो ये है कि गोल्ड सिल्वर का ट्रेंड क्या है। दोस्तों, हमने आपको हमारे वीडियो से लगातार दिखाया है कि गोल्ड अप ट्रेंड के अंदर है। अभी जो चार्ट आप वीडियो के अंदर देख रहे हो वो गोल्ड का डेली चार्ट है। आप देख सकते हो अक्टूबर 2022 के बाद से गोल्ड हायर हाई और हायर लो ये बुलिश फॉर्मेशन के अंदर काम कर रहा है। अगर गोल्ड उसका प्रीवियस हायर लो को नीचे की तरफ तोड़ता है तो ही ये अप ट्रेंड खत्म हो सकता है। उसी तरह से आप सिल्वर को भी देख सकते हो। सिल्वर के अंदर भी आप क्लियरली देख सकते हो हायर हाई और हायर लो का बुलिश पैटर्न बना है। जब तक सिल्वर उसके प्रीवियस हायर लो को नहीं तोड़ता है, हमें लगता है सिल्वर के अंदर मंदी नहीं आएगी। दोस्तों, करेक्शंस तो आती है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि सिल्वर मंदी में चला गया है। आप देख सकते हो हर एक गिरावट के बाद सिल्वर के अंदर एक बहुत ही अच्छी तेजी बनी है, जो हमें ये क्लियरली बताती है कि सिल्वर अप ट्रेंड के अंदर है। दूसरा महत्वपूर्ण सवाल हमसे पूछा जाता है, डॉलर इंडेक्स का ट्रेंड क्या है। अभी जो चार्ट आप वीडियो के अंदर देख रहे हो वो डॉलर इंडेक्स का डेली चार्ट है। आप देख सकते हो डॉलर इंडेक्स अक्टूबर 2022 से उसके डेली चार्ट के ऊपर लोअर हाई और लोअर लोज के बेरिश पैटर्न के अंदर काम कर रहा है। यानी कि दोस्तों डॉलर इंडेक्स ये क्लियरली दिखा रहा है कि वो डाउन ट्रेंड के अंदर है।
तीसरा महत्वपूर्ण सवाल हमसे पूछा जाता है, डॉलर इंडेक्स इतना महत्वपूर्ण क्यों है? दोस्तों, आपको समझना पड़ेगा, डॉलर दुनिया की रिजर्व करेंसी में आता है। उसी तरह से सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि पूरी दुनिया के अंदर अगर किसी भी कमोडिटीज़ के अंदर ट्रेडिंग करनी हो तो वो डॉलर के अंदर ही होती है, यानी कि इंडिया हो या फिर दूसरा देश, अगर किसी को कोई भी कमोडिटीज़ को खरीदना है तो उसे डॉलर के अंदर ही खरीदना पड़ सकता है। तो इसीलिए डॉलर बहुत ही महत्वपूर्ण है। डॉलर का महत्व समझाने के लिए हम आपको एक चार्ट दिखाते हैं। दोस्तों, हम आपको ज़्यादा पीछे नहीं ले जा रहे हैं, हम आपको चार्ट दिखा रहे हैं 2011 से 2019 का। आप देख सकते हो 2011 से 2019 के बीच में डॉलर इंडेक्स के अंदर एक बहुत ही अच्छी तेज़ी बनी। अभी जो चार्ट आप वीडियो के अंदर देख रहे हो ये गोल्ड की कीमतों का चार्ट है और ये चार्ट है इंडिया के अंदर का। आप देख सकते हो 2011 से 2019 तक गोल्ड एक रेंज के अंदर ही अटक गया था। दोस्तों, आप सोचो, जिस बंदे ने गोल्ड के अंदर 2011 में इन्वेस्टमेंट की होगी उसे 2019 तक 0% रिटर्न मिला होगा। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं इन्वेस्टमेंट की, ना कि ट्रेडिंग की। तो दोस्तों, आप वीडियो के अंदर ये क्लियरली देख सकते हो 2011 से 2019 के बीच में जब डॉलर इंडेक्स में एक बहुत ही अच्छी तेज़ी बनी, इंडिया के अंदर गोल्ड में 2011 से 2019 के बीच में गोल्ड में एक बहुत ही बड़ा कंसोलिडेशन हुआ, यानी कि ये समय में गोल्ड ने आपको 0% का रिटर्न दिया। दोस्तों, अगर हम सिल्वर की बात करते हैं तो आप देख सकते हो सिल्वर के अंदर तो बहुत ही बड़ी गिरावट आई। आप वीडियो के अंदर क्लियरली देख सकते हो 2011 से 2019 के पीरियड में सिल्वर बहुत नीचे आ गया था। दोस्तों, मुझे लगता है अभी आपको डॉलर का इम्पोर्टेंट समझ आ गया होगा। जैसे कि आप वीडियो के अंदर देख सकते हो 2005 से 2011 के बीच में डॉलर इंडेक्स में एक बहुत ही बड़ी गिरावट आई थी। उसी समय आप सिल्वर का चार्ट देख सकते हो। 2005 में जो सिल्वर दस हजार रुपये के पास काम कर रहा था, 2011 तक वो तिहत्तर हजार रुपये तक ऊपर आ गया था। यानी कि दोस्तों, आप देख सकते हो 2005 से 2011 के बीच में सिल्वर इंडिया में 700% ऊपर आया था और जब हमने इंडिया के अंदर सिल्वर का एक लाख दस हज़ार का टारगेट दिया है, वो तो अभी के लेवल से डबल भी नहीं है और उसके ऊपर बहुत सारे लोग हमारे ऊपर हंस रहे हैं। दोस्तों, आप सोचो, अगर करंट लेवल से सिल्वर डबल होता है तो भी कोई भी बड़ी बात नहीं है। 2005 से 2011 के बीच में सिल्वर सात गुना हुआ था, यानी कि 700 परसेंट ऊपर चला गया था। चौथा सवाल हमसे ये पूछा जाता है, क्या इंटरेस्ट रेट 26 जुलाई को बढ़ेंगे? दोस्तों, जैसे कि हमने आपको हमारे वीडियो से ये लगातार बताया है कि हमारा एनालिसिस हमें ये बताता है कि 26 जुलाई 2023 को प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है कि इंटरेस्ट रेट ना बढ़े। इंटरेस्ट रेट और इन्फ्लेशन के बीच में पहले ही एक बहुत ही बड़ा गैप बन चुका है और उस वजह से हमें लगता है कि इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ेंगे। तो पांचवा सवाल हमसे ये पूछा जाता है, अगर इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़े तो सोना चांदी पे क्या असर आ सकता है? दोस्तों, हमें लगता है अगर इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ते हैं तो सोना चांदी के ऊपर एक बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट हमारे एनालिसिस के हिसाब से आना चाहिए, यानी कि सोना चांदी के अंदर एक अच्छी तेज़ी बननी चाहिए। अगला सवाल हमसे पूछा जाता है कि अगर 26 जुलाई 2023 को इंटरेस्ट रेट बढ़ेंगे तो क्या गोल्ड सिल्वर के अंदर एक बड़ी गिरावट आएगी? दोस्तों, जैसे कि हमने आपको हमारे वीडियो से लगातार बताया है, अमेरिका के अंदर अभी इंटरेस्ट रेट चल रहे हैं 5.25 परसेंट पे। अगर ये मीटिंग के अंदर 25 बेसिस पॉइंट से इंटरेस्ट रेट बढ़ते हैं तो इंटरेस्ट रेट आ जाएंगे 5.50 परसेंट पे। दोस्तों, आप देख सकते हो इंटरेस्ट रेट कितने हाईएस्ट लेवल पे है। अभी आप वीडियो के अंदर सिल्वर का चार्ट देख सकते हो। दोस्तों, ये इंडिया के अंदर का सिल्वर का चार्ट है और आप वीडियो के अंदर क्लियरली देख सकते हो सिल्वर उसके 2011 के हाइस के ऊपर काम कर रहा है। जब इंटरेस्ट रेट जीरो से 5.25 परसेंट तक ऊपर आ चुके हैं, वो समय पे भी आप देख सकते हो सिल्वर उसके 2011 के हाइस के ऊपर ही है। तो अगर ये मीटिंग के अंदर 25 बेसिस पॉइंट से इंटरेस्ट रेट बढ़ते हैं तो हमें नहीं लगता है एक बड़ी गिरावट आएगी, क्योंकि दोस्तों हमें लगता है अगर ये इंटरेस्ट रेट बढ़ते हैं तो ये 100 परसेंट आखिरी रेट हाइक होगा और इसके बाद डेफिनेटली Federal Reserve को जल्दी ही इंटरेस्ट रेट कट करना पड़ेगा।
26 जुलाई 2023 को अगर Federal Reserve 25 बेसिस पॉइंट से इंटरेस्ट रेट को बढ़ा सकती है तो वो थोड़ा गोल्ड सिल्वर के लिए निगेटिव हो सकता है। दोस्तों, हम आपको क्लियरली बोल रहे हैं कि हो सकता है, निगेटिव होगा ही, हम ऐसा नहीं बोल रहे हैं। अगर गोल्ड के अंदर गिरावट आती है तो 1935 ये महत्वपूर्ण सपोर्ट रहेगा, क्योंकि ये गोल्ड का Breakout लेवल है। सबसे महत्वपूर्ण सपोर्ट रहेगा एक हज़ार आठ सौ तिरानवे डॉलर का। दोस्तों, हम ये बात कर रहे हैं अगर गोल्ड के अंदर बड़ी गिरावट आती है तो सिल्वर के लिए सबसे पहला सपोर्ट रहेगा 24.20 से 24.50 डॉलर का एरिया। दोस्तों, हमें लगता है सिल्वर को इसे नीचे की तरफ नहीं तोड़ना चाहिए, लेकिन अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ते हैं और उस वजह से कुछ समय के लिए सिल्वर में प्रेशर आता है तो 23.80 डॉलर का लेवल सिल्वर के लिए एक अच्छे सपोर्ट का काम ये गिरावट में करना चाहिए। दोस्तों, हम आपको फिर से एक बार बताना चाहेंगे कि हमें नहीं लगता है इंटरेस्ट रेट बढ़ने की वजह से कोई भी बड़ी गिरावट गोल्ड सिल्वर के अंदर आ सकती है। दोस्तों, हमारे एक फॉलोवर ने हमें ये बताया कि 17 मार्च 2008 को Federal Reserve ने 50 बेसिस पॉइंट से इंटरेस्ट रेट को कम किया था और उस दिन गोल्ड के अंदर 1033 डॉलर से 990 डॉलर तक गिरावट आई थी। हमारे उस यूट्यूब के फॉलोवर को उसी तरह से हम आपको बताना चाहेंगे कि इंटरेस्ट रेट मार्च 2008 में पहली बार कम नहीं हुए थे। आप वीडियो के अंदर क्लियरली देख सकते हो, अगस्त 2007 से इंटरेस्ट रेट घटना शुरू हुए, जो मार्च 2008 तक कंटिन्यूअसली नीचे ही गए। इसी समय में आप देख सकते हो गोल्ड अगस्त 2007 में जो 670 डॉलर के पास था, मार्च 2008 में 1040 डॉलर तक ऊपर आ गया था। मार्च 2008 में जो इंटरेस्ट रेट घटाए गए और उस वजह से जो गोल्ड के अंदर गिरावट की शुरुआत हुई, वो इस वजह से नहीं हुई कि इंटरेस्ट रेट को घटाया गया था। आपको ये पता होना चाहिए, मार्च 2008 के बाद ही लेहमन ब्रदर क्राइसिस आया था। दोस्तों, अभी आप बोलोगे कि लेहमन ब्रदर क्राइसिस अगर आया था तो गोल्ड के अंदर तो तेज़ी बननी चाहिए, लेकिन दोस्तों आपको फिनेंशियल मार्केट को समझना होगा। जब लेहमन ब्रदर क्राइसिस की वजह से स्टॉक मार्केट के अंदर 50% से भी ज़्यादा की गिरावट आई थी, वो समय पे जो पोर्टफोलियो मैनेजर रहते हैं उन्हें कैश को बढ़ाना पड़ता है ताकि ये गिरावट के अंदर वो खरीद सके, और उसी वजह से कैश को बढ़ाने के लिए उन्होंने गोल्ड के अंदर सेलिंग की। और दोस्तों, आप जाकर हिस्ट्री भी चेक कर सकते हो जब भी फिनेंशियल क्राइसिस आया है, शुरुआत में गोल्ड के अंदर भी गिरावट आई है और इसका कारण यही रहता है कि ये फिनेंशियल क्राइसिस के समय उन्हें कैश को बढ़ाना पड़ता है और उसी वजह से वो शुरुआत में गोल्ड को भी बेच देते हैं। तो दोस्तों, हमें लगता है हमने ये वीडियो के अंदर आपके बहुत सारे क्वेश्चंस को आंसर कर दिया है। तो 26 जुलाई 2023 को जो इंटरेस्ट रेट के ऊपर डिसीजन आएगा, उससे पहले अभी आप ये डिसीजन ले पाओगे कि आपको गोल्ड को खरीदना है कि बेचना। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट द्वारा ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों और पहचान वालों के साथ शेयर करना ना भूलें, ताकि ये जानकारी आपके साथ उनको भी पता चल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.